एपिसोड आठ की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि फ़ैशन शो सक्सेसफुल होने के वजह से टेहा अपनी पूरी टीम को एक वेकेशन पे लेके जाता है। ये वेकेशन होता है जेजू नाम के एक आइलैंड में और अगर आपको याद होगा तो कुछ एपिसोड्स पहले योनवू अपने आप से बात करते हुए कह रही थी कि वो बहुत अकेला महसूस करती है जैसे कि वो कोई आइलैंड हो और उसे लगता है कि टेहा भी बहुत अकेला महसूस करता है जैसे कि वो भी कोई आइलैंड हो। योनवू ने यह भी कहा था कि उसने कभी समंदर देखा नहीं है और कैसे उसके ग्रैंडपा हमेशा जेजू आइलैंड के बारे में बात करते थे और टेहा ने योनवू की यही बातों को याद रख के जेजू आइलैंड जाने का वेकेशन प्लान बनाया और वहाँ जाने पर टेहा योनवू को पूछता है, क्या तुम्हें अभी भी लगता है कि आइलैंड्स अकेला महसूस करते हैं? नहीं, आइलैंड्स अकेले नहीं होते और तुम जब मेरे साथ होती हो तो मुझे भी कभी अकेला महसूस नहीं होता। यहाँ मिन दादाजी के डॉक्टर से अकेले मिलती है और कहती है कि मुझे नहीं पता था कि तुम इतने करप्ट हो। तुमने झूठे नामों से ज़मीनें खरीदी है, उन पे बिल्डिंग्स बांधी है और तुमने बहुत पैसा खाया है और अगर तुम्हारी इन हरकतों के बारे में लोगों को पता चल गया तो तुम्हें बहुत नुकसान होगा ना। डॉक्टर ये बातें सुनकर पैनिक हो जाता है तो मिन उसे कहती है कि मुझे पता है कि तुम और मेरे ससुर जी बहुत क्लोज हो। तुम्हें यह पता ही होगा कि टेहा ने इतने जल्दी से शादी क्यों कर ली। तुम्हें यह भी पता होगा कि टेहा और मेरे ससुर जी के बीच क्या बातें शुरू है और अगर तुमने मुझे यह सब कुछ बता दिया तो मैं तुम्हें छोड़ दूँगी। डॉक्टर बोलता है कि दादाजी ने टेहा को झूठ बोला कि उनके लिवर में प्रॉब्लम है और उन्हें सर्जरी की ज़रूरत है और उन्होंने टेहा के सामने शर्त रख दी कि अगर तुमने शादी नहीं की तो मैं भी सर्जरी नहीं करवाऊँगा, इसलिए टेहा ने जल्दी जल्दी शादी कर ली ताकि दादाजी अपनी सर्जरी करवा ले। मिन ये सुनकर हैरान हो जाती है और कहती है कि क्या मेरे ससुर जी ने टेहा से झूठ बोला? मुझे लगा टेहा ने जल्दी जल्दी शादी कर ली क्योंकि वो अपने दिल की बीमारी के बारे में किसी को बताना नहीं चाहता था और डॉक्टर पूछता है कि टेहा को कौन सी दिल की बीमारी है। डॉक्टर को टेहा की बीमारी के बारे में पता नहीं होता और मिन समझ जाती है कि टेहा की बीमारी के बारे में कोई भी नहीं जानता, उसके ससुर जी भी नहीं जानते और इसी मौके का वो फ़ायदा उठा सकती है। अगले दिन ऑफ़िस में मिन फिर सारे डायरेक्टर्स की मीटिंग बुलवाती है और उन्हें बताती है कि कैसे वो टेहा को एसएच कॉर्पोरेशन से निकालना चाहती है और जब ये न्यूज़ दादाजी को पता चलती है तो वो भी इस मीटिंग में आ जाते हैं। दादाजी मिन को पूछते हैं कि तुम ये क्या तमाशा कर रही हो, तुम कौन होती हो टेहा को कंपनी से बाहर निकालने वाली? तो मिन कहती है कि मेरे पास और कोई ऑप्शन ही नहीं बचा, आप कंपनी वालों को उल्लू बना सकते हैं लेकिन मुझसे ये नहीं हो सकता। यहाँ बैठे सभी लोगों को ये जानने का हक है कि टेहा बीमार है। मिन फिर सबको बता देती है कि कैसे टेहा को दिल की बीमारी है जिस वजह से वो कभी भी कंपनी को ठीक से नहीं संभाल पाएगा और टेहा की इस बीमारी के बारे में पता होने के बावजूद भी दादाजी ने टेहा को चेयरमैन बनाने की कोशिश की, जिस वजह से आगे जाकर एसएच कॉर्पोरेशन को बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। मिन कहती है कि टेहा और दादाजी ने सिर्फ़ अपने बारे में सोचा, उन्हें कंपनी की कोई परवाह नहीं है, इसलिए कुछ दिनों में हम वोट करेंगे ये डिसाइड करने के लिए कि क्या टेहा को कंपनी में रहना चाहिए या नहीं।
यहाँ टेहा अभी भी वेकेशन पे होता है जब उसे ऑफ़िस से कॉल आता है और उसे बताया जाता है कि कैसे मिन उसे एसएच कॉर्पोरेशन से निकालने की कोशिश कर रही है। उसके दादाजी को उसके दिल की बीमारी के बारे में पता चल गया है और कैसे टेहा को जल्दी से ऑफ़िस आना होगा इन सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। इसी बीच टेहा को उसके हार्ट के डॉक्टर का भी कॉल आता है, जो उसे बोलता है कि मैंने तुम्हारे रिपोर्ट्स को चेक किया और तुम्हारे हार्ट की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा सीरियस हो गई है, तुम्हें जल्दी वापस आना होगा। इस पूरी सिचुएशन की वजह से टेहा बहुत फ्रस्ट्रेट होता है क्योंकि इस वेकेशन पे वो योनवू के साथ टाइम स्पेंड करना चाहता था, वो योनवू को अपनी फीलिंग्स बताना चाहता था, लेकिन अब उसका पूरा प्लान खराब हो गया है। टेहा सोच में पड़ जाता है कि अगर योनवू को ऑफ़िस की सिचुएशन के बारे में पता चल गया, अगर उसे हार्ट के प्रॉब्लम के बारे में पता चल गया तो उसे बहुत तकलीफ़ होगी और टेहा योनवू को तकलीफ़ में नहीं देख सकता। इसलिए टेहा डिसाइड करता है कि वो योनवू के साथ का रिश्ता ही पूरी तरह से खत्म कर देगा। टेहा योनवू से मिलने जाता है और उसे कहता है कि मैं हमारे झूठी शादी का कॉन्ट्रैक्ट खत्म करना चाहता हूँ और योनवू खुश होकर पूछती है, क्यों? क्या तुम हमारे रिश्ते की नई शुरुआत करना चाहते हो? टेहा बोलता है, नहीं, मुझे तुम्हारे साथ कोई रिश्ता ही रखना नहीं है, क्योंकि मुझे तुम में इंटरेस्ट नहीं है, मुझे प्यार में इंटरेस्ट नहीं है। योनवू पूछते है कि तुम्हें अचानक से क्या हो गया? तुम मेरा हाथ पकड़ रहे थे, तुम मुझे गले लगा रहे थे, तुम मुझे किस कर रहे थे, वो सब क्या था? क्या वो सब झूठ था? क्या तुमने मुझे एक सेकंड के लिए भी पसंद नहीं किया? और टेहा बहुत रूडली बोल देता है कि मुझे तुम्हारे लिए कोई फीलिंग्स नहीं है, मुझे तुम बिल्कुल भी पसंद नहीं हो। और योनवू ये बात सुनकर रोने लगती है और वहाँ से चली जाती है। योनवू के वहाँ से जाने के बाद टेहा भी इमोशनल होकर रोने लगता है, क्योंकि वो सच में योनवू को बहुत पसंद करता है, लेकिन उसकी सिचुएशन के वजह से वो योनवू के साथ रह नहीं सकता, वो अपने परेशानियों में योनवू को इन्वॉल्व नहीं कर सकता। शहर वापस आने के बाद टेहा अपने हार्ट सर्जन और यूएस से आए एक हार्ट सर्जन से मिलता है और वो उसे बताते हैं कि कैसे उसकी हार्ट की प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि उसे कभी भी स्ट्रोक आ सकता है, उसे कभी भी हार्ट अटैक आ सकता है और उसकी कभी भी मौत हो सकती है। टेहा को अब पता चल गया है कि वो कभी भी मर सकता है, लेकिन उसे इन बातों से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। वो बार बार योनवू के बारे में सोच रहा होता है और उसे मौत से ज़्यादा इस बात की घबराहट होती है कि योनवू उससे नफरत करेगी, योनवू उससे कभी मिलना नहीं चाहेगी और इस बात की वजह से टेहा बहुत दुखी तो होता है, लेकिन उसे पता होता है कि योनवू और उसके लिए एक दूसरे से दूर रहना ही सबसे अच्छा डिसीज़न है। अगले दिन फिर टेहा दादाजी से मिलकर उन्हें सब सच बता देता है कि कैसे उसने योनवू से झूठी शादी की दादाजी को खुश रखने के लिए और कैसे उसकी हार्ट की प्रॉब्लम और ज़्यादा बढ़ गई है। दादाजी कहते हैं कि अगर मैं सच बताऊँ तो मुझे तुम्हारे हार्ट के प्रॉब्लम के बारे में पता था, क्योंकि तुम्हारी सर्जरी होने के बाद तुम्हारे सारे रिपोर्ट्स मुझे मिल गए थे, लेकिन तुमने मेरे लिए झूठी शादी क्यों की? मैंने तो सिर्फ़ तुम्हें शादी करने के लिए कहा था ताकि तुम अपनी बीवी के साथ खुशी खुशी रह सको, जिससे तुम्हारी बीमारी जल्दी से ठीक हो जाए, लेकिन तुमने एक कॉन्ट्रैक्ट वाली शादी की। टेहा कहता है कि मैंने योनवू के साथ का कॉन्ट्रैक्ट तोड़ दिया है तो दादाजी कहते हैं कि अच्छा हुआ तुमने उस रिश्ते को खत्म कर दिया, अब तुम सिर्फ़ अपने काम पे फोकस करो, मिन और डायरेक्टर्स को मैं संभाल लूँगा। यहाँ टेहा से ब्रेकअप होने के बाद योनवू होंग के घर पे रहने आ जाती है और टेहा होंग को कहता है कि योनवू अब तुम्हारे साथ रह रही है तो तुम उससे संभाल के ही बात करो, उसे ऑफ़िस में क्या चल रहा है और मेरे हार्ट के प्रॉब्लम के बारे में बिल्कुल भी कुछ पता नहीं चलना चाहिए। होंग कंफ्यूज होता है तो टेहा उसे बताता है कि उन्नीसवीं सदी में योनवू के पति को मेरी ही तरह दिल की बीमारी थी जिस वजह से उसकी मौत हो गई और उसके पति की मौत होने की वजह से योनवू इतनी डिप्रेस हो गई कि उसने कुएँ में कूद के खुदकुशी कर ली। अगर योनवू को पता चल गया कि मेरी बीमारी और ज़्यादा बढ़ गई है तो उसे वैसे ही तकलीफ़ होगी जैसे उसके पति के खोने के बाद उसे हुई थी और मैं योनवू को तकलीफ़ में नहीं देखना चाहता। यहाँ सावोल दादाजी के घर पे साफ़ सफ़ाई कर रही होती है, जब उसे दिखता है कि दादाजी ने उनका कबर्ड खोला है और उसमें से उन्होंने एक वॉच बाहर निकाली है। इस वॉच को देखकर सावोल के होश उठ जाते हैं, क्योंकि ये वॉच एग्जैक्टली योनवू की वॉच की तरह दिखती है और सावोल कंफ्यूज होकर सोचती है कि योनवू की वॉच यहाँ क्यों आएगी? नहीं नहीं, ये योनवू की वॉच नहीं होगी और सावोल इस बात को इग्नोर कर देती है। यहाँ मिन अपने साथी, जिसे हमने पहले की भी एपिसोड्स में देखा है, जिसका नाम म्योंगसू है, उसे मिलती है और वो म्योंगसू से कहती है कि मुझे टेहा की शादी कॉन्ट्रैक्ट से हुई है, इसका प्रूफ ला के दो और अब अफवाह फैलाना शुरू कर दो कि टेहा कंपनी छोड़ने वाला है क्योंकि उसे दिल की बीमारी है और मिन वहाँ से चली जाती है। मिन के वहाँ से जाने के बाद म्योंगसू अपने साथी को कहता है कि हमने जैसे एक्सपेक्ट किया था वैसे ही मिन टेहा की बीमारी को उसके खिलाफ इस्तेमाल करेगी, खुद का फ़ायदा करेगी और टेहा को खत्म करने की कोशिश करेगी। या योनवू सो रही होती है और उसे सपने में दिखता है कि जिस आदमी ने उसे कुएँ में फेंका वो उससे कह रहा है कि जो कुछ भी हुआ उसका ज़्यादा बुरा मत मानो और योनवू अपनी नींद से उठ जाती है। अगले दिन योनवू ऑफ़िस आती है और उसके साथ एलिवेटर में म्योंगसू होता है और म्योंगसू किसी से फ़ोन पे बात कर रहा होता है। म्योंगसू की आवाज़ सुनते ही योनवू को रियलाइज़ होता है कि उसे कुएँ में गिरने के बाद जिस आदमी की आवाज़ सुनाई दी, वो आवाज़ एग्जैक्टली म्योंगसू की तरह है। यहाँ होंग टेहा को बताता है कि फ़ैशन शो होने से पहले जिस इंसान ने योनवू के डिजाइन को इंटरनेट पे लीक किया, जिसने मॉडल्स को शो पे नहीं बुलाया और जिसने योनवू के शो स्टॉपर ड्रेस को फाड़ दिया, वो और कोई नहीं हाना थी। टेहा होंग को कहता है कि हाना ने हमारा बहुत नुकसान किया है, इसलिए मुझे उसे नौकरी से निकालना होगा। और होंग फिर हाना को जाकर बताता है कि कैसे उसे नौकरी महीना खत्म होने से पहले छोड़नी होगी। हाना इस बात से बहुत अपसेट होती है, इसलिए वो किसी वीआईपी नाम के इंसान को कॉल करके मिलने बुलाती है और ये वीआईपी इंसान होते हैं दादाजी। हाना कहती है कि टेहा ने मुझे नौकरी से निकाल दिया। आपने मुझे कहा था टेहा पे नज़र रखने के लिए, उसका ख्याल रखने के लिए, और अगर आपने मुझे हेल्प नहीं की तो मैं टेहा को ये सब बता दूँगी। दादाजी कहते हैं कि मुझे मेरे पोते की चिंता है, इसलिए मैंने तुम्हें उस पर नज़र रखने के लिए कहा, उसमें गलत क्या हुआ? हाना चिल्लाती है कि आपने मुझसे वादा किया था कि आप टेहा की शादी मुझसे करवा देंगे तो दादाजी कहते हैं कि हाँ मैंने ये कहा तो था, लेकिन टेहा ही तुम्हें पसंद नहीं करता, इसमें मैं क्या कर सकता हूँ? और आगे से अगर तुमने मुझे फ़ोन किया और मुझे मिलने बुलाया तो ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। और ये कहकर दादाजी वहाँ से चले जाते हैं। यहाँ मीदाम टेहा को मिलने बुलाती है और उसे कहती है कि मुझे पता है कि तुम्हारी और योनवू की शादी अभी अभी हुई है और मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कि मैं तुम्हारी बीवी को तुमसे छीन रही हूँ, लेकिन एक यूएस की पॉलिटिशियन को योनवू के डिज़ाइन बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं और मैं कुछ महीनों के लिए अब्रॉड काम करने वाली हूँ और इसलिए मैं योनवू को अपने साथ लेकर जाना चाहती हूँ। टेहा योनवू के लिए बहुत खुश होता है, लेकिन वो इमोशनल होता है क्योंकि ऑलरेडी वो योनवू को मिस कर रहा है और अगर योनवू अब्रॉड चली गई तो उसके लिए ज़िंदा रहना मुश्किल हो जाएगा। और टेहा जिसने खुद कॉन्ट्रैक्ट वाली शादी को तोड़ा था, वो डिसाइड करता है कि बस अब बहुत हो गया, मैं योनवू से दूर नहीं रह सकता, इसलिए टेहा जल्दी से होंग के घर के लिए निकलता है ताकि वो योनवू से मिल सके।
यहाँ होंग की बहन नारे उससे झगड़ रही होती है, ये कहते हुए कि तुम उस सावल को क्यों डेट कर रहे हो, वो बहुत इरिटेटिंग है। और होंग उसे कहता है कि बस अब तुम मेरा दिमाग मत खाओ, ऑलरेडी ऑफ़िस में लोग टेहा के पीछे पड़े हैं उसे कंपनी से निकालने के लिए, टेहा की हार्ट की प्रॉब्लम बढ़ गई है और तुम मुझे अब ज़्यादा टेंशन मत दो। होंग और नारे के बीच की बातें योनवू सुन लेती है और उसे टेंशन आ जाता है कि टेहा ठीक तो है या नहीं, इसलिए वो घर से जल्दी से निकलती है ताकि वो टेहा को मिल सके। थोड़ी देर में होंग के घर पे टेहा आ जाता है, लेकिन योनवू वहाँ नहीं होती और योनवू टेहा को ढूंढ रही होती है जब रास्ते में अचानक से बारिश होने लगती है। योनवू इस बारिश में भीग रही होती है और उतने में वहाँ पे टेहा आ जाता है और वो योनवू को पकड़ के साइड में लेके आता है। टेहा भागने की वजह से हाफता है और योनवू उस पर चिल्लाती है कि क्या तुम पागल हो गए हो, तुम भाग क्यों रहे हो, अगर तुम्हें कुछ हो गया तो। और टेहा उसे कहता है कि अगर मुझे कुछ हो भी गया तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे सिर्फ़ ज़िंदगी में तुम मेरे साथ चाहिए हो। टेहा योनवू को कहता है कि मैं तुम्हें सच बताना चाहता हूँ, मेरा दिल बहुत कमज़ोर है, मैं कभी भी मर सकता हूँ और इसीलिए मैं तुमसे दूर भाग रहा था क्योंकि मैं नहीं चाहता कि तुमने जो परेशानियाँ उन्नीसवीं सदी में झेली, तुमने जो दुख उन्नीसवीं सदी में देखा अपने पति को खोने के बाद, वो दुख तुम फिर से एक बार एक्सपीरियंस करो। मैंने तुमसे दूर रहने की कोशिश की, मैंने तुम्हें भूलने की कोशिश की, लेकिन अब ये मुझसे नहीं हो पा रहा है क्योंकि मैं तुम्हें बहुत बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। और योनवू उसे कहती है कि मैं भी तुम्हें बहुत पसंद करती हूँ। और योनवू और टेहा के बीच जो फाइट हुई थी वो सॉल्व हो जाती है और योनवू फिर से एक बार टेहा के घर पे रहने चली जाती है। यहाँ सावोल होंग को कहती है कि मेरी योनवू दिल से बहुत अच्छी है ना, इसलिए उसने उस टेहा को माफ़ कर दिया। अगर मैं उसकी जगह पे होती तो मैं उसे कभी वापस नहीं लेती। होंग हँसते हुए कहता है कि माफ़ करने की ताकत सिर्फ़ एक स्ट्रॉन्ग औरत में होती है और एक स्ट्रॉन्ग औरत ही धार्मिक औरत होती है। सावोल कंफ्यूज होकर पूछते हैं कि क्या धार्मिक औरत? तो होंग कहता है कि हाँ, टेहा कुछ तो कह रहा था कि योनवू कुएँ में गिर गई, उसे एक पत्थर दिया गया था जिसपे लिखा था धार्मिक औरत, लेकिन मुझे कुछ ज्यादा याद नहीं। ये बात सुनकर सावोल हैरान होती है क्योंकि पुराने जमाने में औरतें विधवा होने के बाद उन्हें धार्मिक औरत कहा जाता था और इन औरतों के लिए श्राइन भी बनाया जाता था, लेकिन ये श्राइन सिर्फ उन औरतों की मौत के बाद बनाया जाता था। और सावोल सोच में पड़ जाती है कि अगर धार्मिक औरत के नाम से योनवू के लिए श्राइन बनाया गया है तो क्या ऐसा हो सकता है कि योनवू की ऑलरेडी मौत हो चुकी है। यहाँ ऑफिस में वोटिंग वाला दिन आ जाता है जहाँ डायरेक्टर्स डिसाइड करेंगे कि वो टेहा को कंपनी में रखना चाहते हैं या नहीं, और मिन इस वोटिंग को शुरू करने ही वाली होती है, लेकिन अचानक से उसकी असिस्टेंट आके उसे रोकती है। असिस्टेंट टीवी ऑन करती है और टीवी पे शुरू होता है टेहा का लाइव ब्रॉडकास्ट जो पूरे ऑफिस के बिल्डिंग में शुरू होता है। टेहा इस ब्रॉडकास्ट में कहता है कि मैंने आप सबसे एक बड़ी बात छुपाई है, मुझे दिल की बीमारी है, मेरा दिल कमजोर है और मैंने ये बात छुपाई, उसके लिए मैं माफी मांगना चाहता हूँ। मेरी बुरी हेल्थ के वजह से कंपनी को आगे जाकर बहुत नुकसान हो सकता है, ये मैं समझता हूँ और इसलिए मुझे लगता है कि कंपनी को अंदर से ठीक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आज तक एसएच कॉर्पोरेशन को मेरी फैमिली ने चलाया है, मेरे खानदान ने एसएच कॉर्पोरेशन को बड़ा किया है, लेकिन कभी-कभी फैमिली बिजनेस में प्रॉब्लम्स आती है, जैसे आज मेरी बुरी हेल्थ की वजह से कंपनी मुश्किल में फंस गई है। मुझे लगता है कि ऐसी मुश्किलों से बचने के लिए हमें एसएच कॉर्पोरेशन को फैमिली बिजनेस से दूर रखना होगा और सबको मौका देना होगा एसएच कॉर्पोरेशन चलाने का। कंपनी में काम करने वाले जिस भी इंसान में काबिलियत है, जिस भी इंसान में लीडरशिप है, उसे एसएच कॉर्पोरेशन चलाना चाहिए, ना कि सिर्फ मेरा परिवार। और मुझे लगता है कि इस बदलाव से ही हमारी कंपनी और अच्छे से चल पाएगी।
और आज जब मेरे खिलाफ वोटिंग होगी तो उस वक्त मैं इस बदलाव का भी प्रपोजल डाल दूँगा ताकि डायरेक्टर्स इस टॉपिक पे भी वोट कर सके और डिसाइड कर सके कि क्या वो एसएच कॉर्पोरेशन को फैमिली बिज़नेस रखना चाहते हैं या वो एसएच कॉर्पोरेशन को किसी टैलेंटेड इंसान को सौंपना चाहते हैं। इस ब्रॉडकास्ट के वजह से मिन का प्लान चौपट होता है क्योंकि अगर डायरेक्टर्स ने टेहा को कंपनी से बाहर निकालने का डिसीज़न लिया तो आगे जाकर डायरेक्टर्स ये भी डिसाइड कर सकते हैं कि कंपनी कोई और चलाएगा और वो कंपनी को किसी और को सौंप देंगे, जिस वजह से मिन का पूरे कंपनी से कंट्रोल हट जाएगा और वो कभी भी चेयरमैन नहीं बन पाएगी और इसलिए मिन पूरी वोटिंग ही कैंसिल कर देती है और कोई भी टेहा के खिलाफ वोट नहीं कर पाता। या सावल अभी भी सोच रही होती है कि योनवू धार्मिक औरत कैसे बन गई जब उसने खुद की जान ली ही नहीं और उसे रियलाइज़ होता है कि किसी ने योनवू को धार्मिक औरत बनाया, किसी ने ज़बरदस्ती योनवू को कुएँ के अंदर फेंक दिया और उसकी चप्पल को कुएँ के बाहर रखा ताकि लोगों को लगे कि योनवू ने सुसाइड कर ली है। सावोल सोचती है कि योनवू के साथ ये सब किसने किया होगा और उसे अचानक याद आता है कि उसने दादाजी के पास जो घड़ी देखी थी वो एग्जैक्टली योनवू की घड़ी की तरह थी, इसलिए सावोल जल्दी से दादाजी के कमरे में जाती है और वो घड़ी ढूंढना शुरू कर देती है। सावोल को एक छोटे डिब्बे में यह घड़ी मिल जाती है और इस घड़ी को देखकर सावोल के होश उठ जाते हैं क्योंकि अब तक सावोल को लग रहा था कि दादाजी के पास एक सिमिलर दिखने वाली घड़ी है, लेकिन इस घड़ी को अपनी आँखों से देखने पर सावोल समझ जाती है कि ये योनवू की ही घड़ी है। सावोल समझ जाती है कि योनवू के साथ ये सब कुछ जिसने किया है वो कांग फैमिली है, वो टेहा की ही फैमिली है और उतने में वहाँ पे योनवू आ जाती है। सावोल योनवू को कहती है कि हमें यहाँ से निकलना होगा, ये लोग बहुत डेंजरस है और योनवू कंफ्यूज होकर पूछती है कि तुम्हें अचानक क्या हो गया। सावोल योनवू के हाथ में घड़ी दे देती है और योनवू पूछती है कि ये घड़ी यहाँ कैसे आ गई, तो सावोल कहती है कि मुझे लगता है कि तुम जिस वक्त कुएं में गिरी तो ये घड़ी बाहर ही रह गई और किसी ने उसे उठा लिया और अब मुझे ये घड़ी दादाजी के कबर्ड में मिली, इसका मतलब तुम्हें जिस भी इंसान ने कुएं में डाला वो टेहा की ही फैमिली से रिलेटेड है, तुम्हें टेहा की ही फैमिली ने मार डाला। अचानक से इस घड़ी से एक बटरफ्लाई बाहर आती है और इस बटरफ्लाई को देखकर योनवू समझ जाती है कि चौन आ गई है और योनवू इस बटरफ्लाई का पीछा करते हुए उस जंगल में पहुंच जाती है जहाँ पे उसे धार्मिक औरत का श्राइन दिखा था। श्राइन के सामने चौन खड़ी होती है और योनवू चिल्लाती है कि मेरे साथ ये सब कुछ क्यों हो रहा है, तो चौन उसे कहती है कि मेरा काम सिर्फ तुम्हें सच दिखाने का है और चौन फिर योनवू को उन्नीसवें सदी के सीन्स दिखाती है। योनवू को दिखता है कि टेहा को जहर दिया गया था जिस वजह से उसकी मौत हो गई। उसके बाद योनवू को कुएं में फेंका गया था और जिस इंसान ने योनवू को कुएं में फेंका वो और कोई नहीं म्योंगसू ही था और म्योंगसू को कुएं के बाहर योनवू की घड़ी मिली। ये घड़ी फिर म्योंगसू ने उठाकर टेहा की सौतेली माँ यानी मिन को दे दी और योनवू गायब होने के बाद योनवू के माँ बाप ने उसके लिए धार्मिक औरत से श्राइन तो बना लिया, लेकिन बाद में म्योंगसू ने योनवू के माँ बाप का भी मर्डर कर दिया। ये सारे सीन्स देखकर योनवू इतनी डिस्टर्ब हो जाती है कि उसे सांस लेने में दिक्कत होती है और वो वहीं पे बेहोश हो जाती है और यहाँ पर एपिसोड आठ खत्म हो जाता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.